है तो आज आदी कुछ बना रहे है क्या बना रहे हो आदी तो आज एक ब्लेने बनने जा रहा है यह चावल में बिगAllah लिए अगर टिजावन दिखाल करें लैमन मिर्चा अगर खरा अगर डिखाव पट्ला करी मसाले अगजिक ज República weapons अब आप इसको चगाने जा रहे हैं इसको आम चाड़ा देते हैं इस चलिए ओके तो अभी इंडक्शन पे चड़ गया है और यह अभी 200 पे हैं ओके चलो फिर देखते हैं कैसे बनती है इनकी एग बिर्यानी अब इसमें एग भी यह तो फाइनली दो एग अडिने डालती है इसमें, अ मतलो बहुत अच्छा बनने वाला है तक है अपलने में हिसको यह तने सारे मसाले इसने डाले है और साथ में दो एग बी औला है लेमन भी है जलो देखते हैं कैसा बनता है ओ वाव राइस बन गया है आहाहा क्या खुश्बू आ रही है और देख सकते हैं क्या मस्त जवर्दस लग रहा है बिर्यानी बनना शुरू हो गया है यह रिफाइंड ओल है ना रिफाइंड ओल में देखें आप गरे में मसाला बोल सकते हैं इसमें आपको देखने को मिलेगा और यह उनियन है और इदर पीज और यह कौन सा पेस्ट है वो टमेटो टमेटो शिमला मिर्च और ग्रीन चली का पेस्ट है जो की जिससे ग्रेवी बनेगा अभी वाव यह बढ़ गया है वाव बनेगे वी तो को मशालों से कुस्भू आ रही है उनियन फ्रै हो रहा है मतल कब पड़ेगा इसमें मतल सबसे लास में दानेंगे लास में दानेंगे लास में दानेंगे ओनियन पूरी तरह से फ्रै हो गया है अब क्या करना है अदीस में अभी हम लोगे पेस्ट दालेंगे ठीक है पेस्ट पड़ गया है और इसको हम लोग अच्छी ते रख से अभी पकाएंगे यह नमक गिरा नमक गिरा अब इसमें लाल मिर्च गिरी यह है हल्दी लाल मिर्च और नमक पड़ गया है और यह गरम मसाला ओके ठीक है गरम मसाला लाल मिर्च नमक हल्दी मिक्स हो गया है यह तो अब इसमें बिर्यानी मसाला अब इसमें अब इसमें बिर्यानी मसाला अब जा रहा है यह अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब क्या होगा अब यह अलका सा इसमें से पानी मिला लें में ओके थोड़ा सा पानी एड़ो गया इसमें तो इसको थोड़ा देर हम लोग पकने देगा है अच्छी ठीक है सो अब मतर पढ रहा है मतला प्याज मसाला सब कुछ भून चुका है उसके बाद में मतर पढ वड़ा है इस ऑपरी करोगे ज़ाए तो इसको मलग लोग प्राई कर लेए जाए से अब इसमें क्या पड़ेगा अभी इसमें डालने जारे हम लोग एक को डालांगे करेंगे यह आई अगर चावल के साथ यह बाल सकते हैं जैसे बाला था एक चावल के साथ ही बाल सकते हैं अभी थोड़ा और बिर्यानी मसाला एड़ो रहा है ना अजी बिर्यानी मसाला कितना दो चम मल्च की तीन चम मल्च काफी है तो एडिशनल टेश्ट के लिए अम लोग बिर्यामी मसाला थोड़ा और इस्तमाल कर रहे है तो अब यह क्या करने जा रहे हो आदी तुम तो यह चावल काम लोग पस्ट लियर यहां पे लड़ा देश्ट काफी है अब इसके ऊपर भी कुछ लगेगा क्या तो इसके ऊपर हम लोग रख देंगे यह अन्डा और ग्रेवी को थोड़ा हम लोग डाल देंगे इसकेंड लियर में ग्रेवी ही बनेगा अब इसके ऊपर सेकेंड लियर इसकेंड लियर चावल चड़ेगा मतला पहले राइस उसके ऊपर से ग्रेवी एग फिर उसके ऊपर से इसकेंड लियर राइस का है अब इसकेंड लियर राइस की लग चुकी है अब इसके ऊपर हम लोग लगाएंगे फाइनल लियर आप लुटवन लियर अखिस वान लगाएंगेन, फेल लेवी लगाएंगे के दिटावल लगाएंगे सिटाउल लक पने लुट लाइगे वह थैल्य लंब इसके processed cat ल Wentu का एंदो, मैं दो बना रहा हूँ, योपु अपधे दिस्टरंट है लास्त लेयर जो आप देख रहे हैं जो ग्रेवी कर रहेगा कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके दो बताएगे का तो अभी यह मिक्स हो रहा है अभी यह मिक्स हो रहा है अहाहा कुछ भूब अच्छी आरी है तो यह अभी और अच्छी आरी है तो यह अभी अल्मोज री हो चुका है तो हम लोग इसको फाइनल टेच्छ देते हैं मैं इसको थोड़ असा गार्निशिंग कर लेता हूँ ज्यादा नहीं करेंगे हैं थोड़का गार्निश करेंगे तास्पी यह थोड़ा कलर्फुल लगे यह है मेरा फाइनल टच वाव लेमन इसमें नहीं चोड़ेंगे लेमन हम लोग यूज़ करेंगे बाद में अभी जो दिख रहा है आपको यह रेडी हो चुका है पूरी तरीके से और कमेंट करके जरूर बताईए के कैसे लगा और ट्राइ जरूर करेंगा रेडी हो गई है एग बिर्यानी आप लोग कमेंट करके जरूर बताएगा कैसी लगे और ट्राइ जरूर करिएगा जिनको जिनको बिर्यानी बहुत पसंद है मैं टेस्ट करके बताती हूँ बहुत अच्छी बनी है आप लोग ट्राइ जरूर करेगा 10 आट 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 बहुत मस्त बनाएग वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करेगा बहुत अच्छी एग बिर्यानी बनाई है अधिने आप लोग भी जरूर ट्राइ करें अगर रेसीपी पसंद आई हो तो और कमेंट करके जरूर बताए कैसी लगी एप लोगी लुड़ पस्पटर लुड़ जो लाइक ग्रपक।